Hello and welcome to our channel Engineers Academy. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है राइट सर्कुलर cone. इसी पे हम आज कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और इसके फार्मूला क्या है वो हम करेंगे। इससे पहले हमने पढ़ा था राइट सर्कुलर सिलेंडर के बारे में और इससे पहले हमने पढ़ा था क्यूब और क्यूबाइड के बारे में। जिसने अभी तक वो लेक्चर्स नहीं देखे वो प्लेलिस्ट में जाए और वो लेक्चर्स देख ले। अगर हम cone की बात करेंगे तो इसके पास एक बेस होती है और ये बेस सर्कुलर फॉर्म में होती है या सर्कुलर शेप्ड होती है इसकी बेस, और दो साइड्स होते हैं ऐसे, जहाँ पे ये दो साइड्स इंटरसेक्ट कर रहे हैं। This is known as vertices और वर्टेक्स ऑफ cone. यह है centre O. Now if I am going to join the vertex of cone and centre of base, then this is the height of cone and is generally denoted by h. This is L, that is slant height, this is radius R. अब अगर हम देखेंगे, देखो H, R and L, this is H, this is R and this is L, that is slant height. L को हम बोलते हैं slant height of cone, slant height. अगर आप देखोगे तो ये 90 डिग्री एंगल बना रहा है यहाँ, तभी हम इसको बोलते हैं राइट सर्कुलर cone, क्योंकि यहाँ पे ये 90 डिग्री एंगल बना रहा है। जब भी 90 डिग्री, जब भी कोई एंगल हो, जब भी कोई ट्रायंगल राइट एंगल होता है तो फिर अगर दो साइड्स गिवन होंगे तो तीसरा साइड हम पाइथागोरस थ्योरम से निकाल सकते हैं। और वो क्या बोल रहे हैं कि hypotenuse square is equal to base square plus altitude square. अगर आप देखोगे यहाँ पे हाइपोटेन्यूज के बदले है L, so hypotenuse square will be equal to root, sorry will be equal to hypotenuse square, that is height square plus radius, that is base plus altitude. ठीक है, अब अगर हम एल का वैल्यू देखेंगे किसके बराबर होता है तो ये होता है h plus r, that is root of h plus r. So slant height of cone is equal to root of h plus r, where h is the height of cone and r is the radius of its base. Okay, अब हम देखेंगे कर्व्ड सरफेस एरिया और लेट कर्व्ड सरफेस, जिसको हम लेटरल सरफेस एरिया भी बोलते हैं, या टोटल सरफेस एरिया या वॉल्यूम ऑफ cone किसके बराबर होता है। सो, अगर हम बात करेंगे curved surface area of cone की, अगर हम बात करेंगे, so curved surface area of cone is equal to pi r L square units. क्योंकि एरिया है तो यूनिट क्या हम लेंगे, चाहे यूनिट सेंटीमीटर भी हो सकता है, मीटर भी हो सकता है, किलोमीटर भी हो सकता है, और उसी का स्क्वायर लेना है, दैट इज स्क्वायर यूनिट्स। ठीक है, where L is known as slant height and that is equal to root of h square plus r square. Okay, अब अगर हम टोटल सरफेस एरिया की बात करेंगे, टोटल सरफेस एरिया की अगर हम बात करेंगे वो आएगा curved surface area plus base area. एक तो ये कर्व्ड सरफेस एरिया और base area that is area of circle. तो total surface area is equal to pi r L plus pi r square. अब अगर यहाँ पे पाई आर को मैं कॉमन ले आऊँगा पाई और आर को अगर हम यहाँ पे कॉमन ले ले आऊँगा तो ये आएगा pi r into L plus R. This is the total surface area of cone. अब अगर हम वॉल्यूम की बात करेंगे तो volume of cone is equal to one upon three pi r square h. ठीक है, अगर आप देखो, अगर आपको याद होगा कि राइट सर्कुलर कोन जो, जो सिलेंडर जब हमने पढ़ा तो उसका वॉल्यूम किसके बराबर होता है, pi r square h. So we can say that volume of cone is equal to volume of cylinder upon three. So volume of cone will be equal to volume of cylinder upon three. So slant height मैंने अभी बोला कि slant height is equal to root of h square plus r square units. अब हम इन्हीं फार्मूलाज पे कुछ क्वेश्चंस करेंगे क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इन्हीं पे क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में। So the first question is find curved surface area of cone whose height is 15 centimeter and base diameter is 16 centimeter. Curved surface area cone का हमें निकालना है। As you know that curved surface area is equal to that is pi r L. ठीक है, कर्व्ड सरफेस एरिया निकालने के लिए हमें रेडियस और स्लांट हाइट पता होनी चाहिए। अब यहाँ पे बेस डायमीटर दिया गया है, diameter is equal to 16 centimetre. So यहाँ पे रेडियस आएगा 16 upon two that is equal to radius is equal to 8 centimetre. अब हमें रेडियस का पता चला, लेकिन स्लांट हाइट डायरेक्टली यहाँ पे नहीं दी गई है। सो स्लांट हाइट को हम निकालेंगे ऐसे, slant height is equal to root of h square plus r square. So L is equal to root of h square किसके बराबर है, here height is 15 centimetre, so ये आएगा 15 स्क्वायर प्लस रेडियस हमने निकाला that is 8 square. So slant height will be equal to root of 15 square is equal to 225 plus 8 square is equal to 64. So slant height L is equal to 225 plus 64. तो ये आएगा root of 5 plus 4 that is 9, 6 plus 2 that is 8, 2 plus 0 that is 2. So आएगा slant height is equal to root of 289. अगर आप देखोगे कि 289 किसका स्क्वायर है तो ये बन जाएगा 17 का स्क्वायर, क्योंकि अगर आप 17 इंटू 17 करोगे तो वो 289 आएगा। So slant height will be equal to 17। अब हमें आर भी पता है और स्लांट हाइट भी हमें पता है। Now put the value in this, we get the answer. Pi का वैल्यू पाई ही रखना है यहाँ पे, 22 अपॉन सेवन नहीं लेंगे क्योंकि आंसर जो है वो पाई में है। सो पाई को वैल्यू पाई ही रखेंगे हम। Radius here it is 8, so 8 into 17 करो आप, वो आएगा एट सेवन ज़ार फिफ्टी सिक्स, तो वहाँ बचे पाँच, एट वन ज़ार एट, एट और पाँच हो गए थर्टीन, वो आएगा 136 और पाई आएगा साथ में। So option D is the correct answer. Now move to the next question.
ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। A right triangle with sides 3 centimeter, 4 centimeter and 5 centimeter. Eight right angled triangle है, देखो इसके साइड्स हैं 3, 4 एंड 5, लेकिन यहाँ पे सोच समझ के हमें साइड्स देने हैं, इनके डायमेंशन देने हैं। अगर आप देखोगे कि हाइपोटेन्यूज स्क्वायर, हाइपोटेन्यूज जो होता है वो राइट एंगल का लॉन्गेस्ट साइड होता है, तो लॉन्गेस्ट साइड यहाँ पे 5 हो सकते हैं, so hypotenuse will be equal to 5। ठीक है, अब यहाँ पे देखना है कि बेस और रेडियस, सॉरी बेस और परपेंडिकुलर में 3 लूँगा कि 4 लूँगा। देखो यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है कि राइट ट्रायंगल है, इसके साइड्स ये हैं और is rotated about the side 3 centimetre. इसी को मैं रोटेट कर रहा हूँ, रोटेट कर रहा हूँ, लेकिन किस साइड के थ्रू, 3 सेंटीमीटर के थ्रू। देखो सो दैट ये फॉर्म ये बन जाएगा कोन। अब अगर मैं इसको यहाँ पे 3 लिखूंगा, so this let this is perpendicular is equal to 3, इसको मैं फिक्सड करूँगा, इसको मैं फिक्सड रखूँगा 2 मिनट के लिए। तो अगर मैं इसको रोटेट करूँगा ऐसे ऐसे, तो इस साइड भी आएगा, ये आएगा 5 और ये बन जाएगा फिर 4। So we can say that the radius of this cone will be equal to 4 centimeter and height will be equal to 3 centimeter and L will be equal to 5 centimeter. So अब हमें निकालना है वॉल्यूम ऑफ दिस कोन। अब स्लांट हाइट है 5, रेडियस है 4 सेंटीमीटर और हाइट है 3 सेंटीमीटर। वॉल्यूम निकालना है, वॉल्यूम ऑफ कोन अभी हमने पढ़ा that is equal to one by three pi r square h. ठीक है, sorry, volume of cone is equal to one by three pi r square h. ये आएगा वन बाई थ्री, पाई का वैल्यू पाई ही रखेंगे क्योंकि आंसर पाई में है, और रेडियस अभी हमने निकाला कि रेडियस यहाँ पे आएगा 4 square into height, here it is 3। तो इसको हम सॉल्व करेंगे, ये आएगा 3 और 3 कैंसिल हो जाएगा, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन और पाई है मल्टीपल में, ये आएगा 16 pi. So option D is correct. Now move to the next question. If a right circular cone of height 20 centimeter has a volume of 1232 cubic centimeter, then its curved surface area will be. देखो अगर हम curved surface area of cone की बात करेंगे तो वो पाई आर एल के बराबर है, that is equal to pi r L, और वही ये हमें निकालना है। अब पाई का वैल्यू 22/7 है, ये तो आप पता ही है, रेडियस और एल ये गिवन नहीं है, ये हम कहाँ से निकालेंगे, वॉल्यूम से जो वहीं से दिया गया है। तो वॉल्यूम ऑफ This cone is equal to one two three two. लेकिन वॉल्यूम ऑफ cone किसके बराबर होता है, one by three pi r square h. तो ये आएगा one by three pi r square h is equal to one two three two. Pi का वैल्यू यहाँ पे देना है ट्वेंटी टू अपान सेवन और हाइट भी दी गई है यहाँ पे एच, देखो यहाँ पे, तो ये आएगा वन बाई थ्री इंटू पाई का वैल्यू है ट्वेंटी टू अपान सेवन, ये आएगा आर स्क्वायर क्योंकि ये पता नहीं है, ये हमें निकालना है, और एच का वैल्यू है यहाँ पे twenty four is equal to, this is the volume of cone और वो दिया गया है वन टू थ्री टू। देखो ये आएगा टू एलेवन ज़ार ट्वेंटी टू, ये आएगा टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, टू वन ज़ार टू, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व। ओके, यहाँ पे देखो नाउ अलेवन वन ज़ार अलेवन, ये आएगा अलेवन फाइव हज़ार फिफ्टी फाइव, यहाँ बचे छः, ये बनेगा सिक्सटी सिक्स, अलेवन सिक्स हज़ार सिक्सटी सिक्स, तो यहाँ पे आया फिफ्टी सिक्स। ये आएगा टू ट्वेल्व, ये आएगा टू ट्वेंटी एट, ये आएगा टू सिक्स हज़ार ट्वेल्व, ये आएगा टू फोर्टीन हज़ार, ये आएगा टू थ्री हज़ार सिक्स, ये आएगा टू सेवन हज़ार फोर्टीन। ठीक है, देखो ये यहाँ पे आया r square is equal to, ये थ्री और ये थ्री कैंसिल हो जाएगा, ये आएगा सेवन, यहाँ पे आर स्क्वायर अपॉन टू है, r square upon seven is equal to seven, so r square is equal to seven into seven, या we can say that it is seven square. So square और स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, so radius of this cone is equal to seven centimetre. अब आर आया सेवन और हाइट आई ट्वेंटी फोर। अब हमें स्लांट हाइट निकालनी है, दैट इज एल। तो वो एल कैसे हम निकालेंगे, slant height L is equal to root of twenty four that is h square plus r square, और आर आया सेवन स्क्वायर। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पे एल का वैल्यू आएगा, उसी को सबस्टिट्यूट करना है पाई आर एल में, क्योंकि पाई का वैल्यू है twenty two upon seven, radius हमने निकाला सेवन और यहाँ से एल का वैल्यू आएगा। जब आप इसको यहाँ सबस्टिट्यूट करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा, कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बता देना। चलो move to the next question. Question है if height of a cone, if height of a cone is doubled and its base radius is tripled. देखो एक नॉर्मली अगर हम cone लेंगे, यह है इसका radius and this is height of the cone, ठीक। अब अगर हम इसका वॉल्यूम देखेंगे, वो मैंने आपको बोला that is equal to one by three pi r square h. अब ये बोल रहा है कि अगर इसी cone का रेडियस हम हाइट हम डबल करेंगे, और बेस रेडियस हम थ्री टाइम्स करेंगे इंक्रीज, तो वॉल्यूम हमें क्या निकालना है, ratio of volume of resultant cone, जो रिजल्टेंट cone बन जाएगा उसका volume divide by original cone का वॉल्यूम किसके बराबर आएगा, वो रेशो हमें निकालना है। देखो अब अगर हम ये cone जो बन रहा है यहाँ पे जो इसका रेडियस है वो है, रेडियस कितना इंक्रीज हो रहा है दैट इज़ थ्री टाइम्स, वो आएगा three times R original radius जो है इस वाले cone का, और हाइट जो है, हाइट कितनी इंक्रीज हो रही है दैट इज़ टू टाइम्स एच। देखो कैसे करेंगे हम, तो वॉल्यूम ऑफ रिजल्टेंट cone की बात अगर हम करेंगे वो रेशो निकालना है, that is equal to one upon three pi R square, लेकिन इस रिजल्टेंट cone का रेडियस जो है वो थ्री टाइम्स हो रहा है, सो ये आएगा three R whole square into H, और इसी का जो रिजल्टेंट cone बन रहा है उसका हाइट टू टाइम्स है ओरिजिनल हाइट के ओर हाइट से, divide by volume of original cone, volume of original cone आएगा one upon three pi R square H, one upon three pi one upon three pi cancel हो जाएगा, यहाँ पे आर स्क्वायर देखो ये थ्री आर स्क्वायर है तो ये आएगा ऊपर nine R square into two H divide by ये आएगा आर स्क्वायर और एच, एच और एच कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, ये आर स्क्वायर और आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ऊपर बचा nine into two that is nine two ज़ार eighteen upon one. So this is the ratio of resultant cone to that of original cone, hence option D is correct. Now move to the next question. Question is, देखो if the heights of two cones are in the ratio of seven is to three, देखो दो कोन्स हैं एच वन और एच टू, उनका रेशो दिया गया है दैट इज सेवन अपॉन थ्री, ठीक, and their radii are in the ratio of, radius जो इनका है वो है R one upon R two is equal to six upon seven. What is the ratio of their volumes, जो इन टू कोन्स का जो वॉल्यूम होगा उन्हीं का रेशो हमें निकालना है, that is V one upon V two हमें निकालना है बेटा। देखो वी वन आएगा बराबर one upon three, one upon three pi R one square H one divide by volume of second cone will be equal to one upon three pi R two square H two. ये one upon three one upon three cancel हो जाएगा, पाई और पाई भी कैंसिल हो जाएगा। अब बचा यहाँ पे आर वन स्क्वायर, ये बचा यहाँ पे देखो, so V one upon V two क्या आया, R one square H one divide by R two square H two. तो अगर हम देखेंगे इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ R one upon R two whole square into H one upon H two भी, ठीक है। देखो अब यहाँ पे क्या है, Their radii are in the ratio of six is to seven, so R one upon R two is equal to six upon seven, ये आएगा six upon seven whole square into और high H one in divide by H two किसके बराबर है, सेवन अपॉन थ्री के बराबर। सो अगर आप इसको सॉल्व कर, करोगे तो ये आएगा, देखो सिक्स को मैं लिख सकता हूँ सिक्स, सिक्स स्क्वायर को लिख सकता हूँ सिक्स इंटू सिक्स और फिर है मल्टीपल में सेवन डिवाइड बाई नीचे है seven into seven into three, तो ये सेवन और सेवन कैंसिल हो जाएगा, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री टू ज़ार सिक्स, ऊपर बचा सिक्स इंटू टू वो आएगा ट्वेल्व डिवाइड बाई नीचे बचा सेवन वो आएगा seven. So twelve is to seven is the correct answer, so option D is correct answer. Now move to the next question. ऐसा ही ये, ये भी क्वेश्चन है, the radii of two cones are in the ratio of two is to one, so R one upon R two is equal to two upon one, ठीक है। Their volumes are equal, इन दो कोन्स का वॉल्यूम इक्वल है, find ratio of their heights, हमें रेशियो निकालना है हाइट्स का। देखो वही से दिया गया है V one is equal to V two, V one किसके बराबर, that is equal to one by three pi R one square H one is equal to one upon three pi R two square H two, ठीक है। One by three pi one by three pi cancel हो जाएगा, यहाँ बचा R one square H one is equal to R two square H two. देखो इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ R one square divide by इस are to को यहाँ ले आओ, ये बन जाएगा डिवाइड में आएगा ये पे, यहाँ पे, तो यहाँ से बचा एच टू, जब इसको मैं इस एच टू को मैं यहाँ ले आऊँगा ये डिवाइड में हो जाएगा एच वन, ठीक है। अब यहाँ पे रेडी दिया गया है किस रेशो में, two is to one, so R one divide by R two आएगा two upon one whole square is equal to H two upon H one. देखो यहाँ पे सो ये आएगा two upon one whole square is equal to H two upon H one, so ये आया four upon one is equal to H two upon H one. देखो अब हमें निकालना है ratio of their heights, that is H one upon H two निकालना है हमें, ना कि H two upon H one. अगर आप ऐसे करोगे तो क्वेश्चन गलत होगा, क्योंकि अगर आप एच टू अपॉन एच निकालोगे तो वो आया फोर इज टू वन, लेकिन हमें क्या निकालना है H one upon H two, तो इसी को हमें रेसिप्रोकल निकालना है, तो वो आएगा H one upon H two is equal to one upon four, so option B is correct. Now move to the next question. Question is the radius of base and height of metallic cylinder are r centimeter and 6 centimeter respectively. If it is melted, it is melted and recast into a solid cone of same radius of base. The height of <clears throat> cone is. देखो एक सिलेंडर दिया गया है, this is cylinder R, this is cylinder, और इसका जो बेस रेडियस है वो है आर एंड इसी का जो हाइट है वो है सिक्स सेंटीमीटर। अब मैं इसी को मेल्ट करके और रिकास्ट करने के बाद एक कोन बना रहा हूँ, लेकिन अब इसी, इस कोन का रेडियस वही है जो इस सिलेंडर का रेडियस है, ठीक है। और मुझे हाइट ऑफ हमें क्या निकालनी है, that is height of this cone.
इससे पहले भी मैंने आपको बोला जब भी मेल्ट की बात आएगी तो वॉल्यूम दोनों का सेम रहता है। So volume of cylinder will be equal to volume of cone. So अगर हम देखेंगे वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर किसके बराबर होता है, that is equal to pi r square h will be equal to volume of cone, that is equal to 1 by 3 pi r square h. This h is the height of cone, this r is the radius of cone, this r is the radius of cylinder and this height is the height of cylinder. देखो यहाँ पे दिया गया है कि radius of cylinder is equal to radius of cone. So r square और r square same ही है तो कैंसिल हो जाएगा। This pi and pi will be get cancel out. This is h here, it, इसका वैल्यू क्या है 6। सो इस h के बदले मैं लिख सकता हूँ 6। सो इक्वेशन क्या आई हमें, 6 is equal to h upon 3. This h is the height of this cone. So इसको मल्टीपल करो, ये आएगा 6 3 are 18 is equal to h. This is the height of this cone. So h is equal to 18. So option B is correct. Now move to the next question. <clears throat> Question is a cylindrical vessel is full of water. एक सिलेंड्रिकल वेसल है जो कि फुल है वाटर से। How many cones have same radius and height as that of cylinder will be needed to store that water. देखो एक सिलेंडर है और पानी अप टू द ब्रिम है इसमें, ठीक है। अब इसी पानी को मैं कोन्स में डालता हूँ, ठीक, छोटे छोटे कोन्स हैं मेरे पास। क्वेश्चन में बोल रहे हैं कि हमें अगर हम इस वाटर को कोन्स में डालेंगे तो कितने कोन्स मुझे चाहिए सो that कि ये वाटर सारा इसमें आ जाएगा इन कोन्स में। लेकिन यहाँ पे अगर देखो ये कि रेडियस और हाइट ऑफ सिलेंडर जो यहाँ पे होगा आर एंड एच, यही से क्वेश्चन में दिया गया है कि कोन्स का भी आर और एच सेम है टू that of cylinder, ठीक है। सपोज यहाँ पे कितने, मैं सपोज करूँगा कि एन नंबर ऑफ कोन्स यहाँ पे आते हैं जिसमें कि सारा वाटर जाता है जो कि सिलेंडर में है। So volume of this cylinder will be equal to N times volume of this, ठीक है, क्योंकि वही पानी मैं यहाँ पे डालता हूँ इन कोन्स में। So volume of cylinder that is equal to pi r square h is equal to N times, ये एन हमें निकालना है कितने कोन्स आएंगे, is equal to one by three pi r square h. क्योंकि यहाँ पे मैंने आर और आर सेम ही लिखा और एच और एच सेम ही लिखा, क्योंकि यहाँ पे क्या है जो रेडियस सिलेंडर का है वही रेडियस cone का भी है और जो हाइट सिलेंडर का है वही हाइट cone का भी है। So pi r square h और पाई कैंसिल हो जाएगा, pi r square h cancel हो जाएगा, यहाँ आएगा one is equal to n upon three. So हमें ये एन निकालना है तो क्रॉस मल्टीपल करो, ये आएगा n is equal to three. So three cones हमें ज़रूरत पड़ेगी सो दैट कि जो इसमें पानी है ये उसमें आ जाएगा। Now move to the next question. Question is the ratio of height and the diameter of a circular cone is three is to two. एक सर्कुलर cone है हमारे पास और height, ratio of height upon diameter is equal to three is to two. देखो ये आएगा h अपॉन डी, डी को मैं लिख सकता हूँ टू आर के बराबर is equal to three upon two, two और टू कैंसिल होगा, so h upon r is equal to three is to one. So ratio of height upon radius is equal to three is to one and it is volume दिया गया है वन जीरो सेवन एट, वॉल्यूम भी वही से दिया गया है। Find height of the cone वो हमें निकालना है। देखो सो अगर हम देखेंगे वॉल्यूम किसके बराबर होता है, volume of cone that is equal to one by three pi r square h is equal to one zero seven eight. ठीक है, अभी मैंने निकाला h upon r is equal to three is to one. देखो यहाँ पे हमें हाइट निकालनी है, सो मैं यहाँ पे रेडियस को इन टर्म्स ऑफ हाइट ले आऊँगा। सो अगर मैं इसको क्रॉस मल्टीपल करूँगा तो radius will be equal to h upon three, radius will be equal to h upon three. So अगर आप यहाँ पे सबस्टिट्यूट करोगे तो ये आएगा वन अपॉन थ्री, पाई का वैल्यू लेना है यहाँ पे ट्वेंटी टू अपॉन सेवन और r square here it is h upon three, तो ये आएगा h upon three whole square multiplied by h is equal to one zero seven eight. ठीक है, अब देखोगे कि कैंसिल आउट हो जाएगा कुछ कि नहीं। देखो यहाँ पे अगर हम देखेंगे टू से अगर हम इसको डिवाइड करेंगे ये आएगा टू अलेवन हज़ार ट्वेंटी टू, ये आएगा टू फाइव हज़ार टेन, टू थ्री हज़ार सिक्स, टू नाइन हज़ार एटीन, टू नाइन हज़ार एटीन। यहाँ पे देखो ये आएगा अलेवन वन हज़ार अलेवन, अलेवन फोर हज़ार फोर्टी फोर, तो यहाँ बचे सिक्स और थ्री हो गया नाइन, नाइन नाइन और नाइन हो गया ninety nine, so eleven nine हज़ार नाइन्टी नाइन। और डिवाइड में क्या आएगा, सो ये आएगा h square into h that is h cube divide by seven into three into ये आएगा थ्री थ्री हज़ार nine that is three into three, ठीक है, इज इक्वल टू फोर्टी नाइन। देखो क्या है, यह है h cube divide by three into three into three into seven is equal to forty nine. So h cube is equal to, इसको यहाँ पे ले जाओ, ये डिवाइड में है यहाँ पे, तो ये 49 के साथ मल्टीपल में आ जाएगा। It can be written as three into three into three into seven into, इस 49 को मैं लिख सकता हूँ सेवन इंटू सेवन। अब ये इस थ्री इंटू थ्री को मैं लिख सकता हूँ three cube into seven into seven into seven को लिख सकता हूँ, लिख, लिख सकते हैं हम सेवन क्यूब। तो यहाँ पे एच क्यूब है, ये क्यूब कैंसिल हो जाएगा। So h is equal to, so height is equal to 3 into 7, h is equal to 7 3 are 21. So height of this cone is equal to 21 centimeter. So option C is correct. Now move to the next question. So question is a, cylind-, a cylindrical container of 30 centimeter height. देखो एक सिलेंड्रिकल कंटेनर है, इसकी हाइट है 30 centimetre and eighty cent-, 18 centimetre radius. Radius जो है वो 18 सेंटीमीटर है। इस फिल्ड विद सैंड, इसमें सैंड है। Now all this sand is used to form a conical heap. तो मैं कोनिकल हीप बना रहा हूँ इस सैंड से जो एक सिलेंडर में है। ठीक, if height of conical heap is 24 centimetre, अगर इस कोनिकल हीप की जो हाइट है वो है 20 centimetre, what is the radius of its base? हमें ये रेडियस निकालनी है, यहाँ पे रेडियस ऑफ this cone हमें निकालनी है। सो, जो ये सैंड है हमें उसी से एक कोनिकल हीप बनाना है सैंड का। So volume of this cylinder will be equal to volume of cone, तो वहाँ से हमें रेडियस ऑफ द cone निकलेगा। So volume of cylinder that is equal to pi r square h is equal to volume of cone that will be equal to one by three pi r square h. ठीक है, देखो पाई और पाई कैंसिल हो जाएगा। R, this r denotes the radius of cylinder. So radius of cylinder है 18, so ये आएगा 18 square written as 18 into 18 into height of this cylinder is 32 is equal to 1 upon 3 radius निकालना है इस कोनिकल हीप का, हमें रेडियस निकालना है। सो ये आएगा r square into height of this conical heap is equal to 24 centimetre. ठीक है, तो ये आएगा देखो एट फोर ज़ार थर्टी फोर, थर्टी टू, एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर। ठीक है, ये थ्री और थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो ये आया eighteen into eighteen into four is equal to r square. So ये आएगा एटीन स्क्वायर इंटू, इसको मैं लिख सकता हूँ फोर को two square is equal to r square. अब ये स्क्वायर कैंसिल होगा तो आर आया हमें eighteen into two that is equal to eighteen into two is thirty six. So radius of this conical heap will be thirty six centimetre. So option C is correct. So इस आज का लेक्चर हम यहाँ पे ही ख़त्म करेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Okay, bye.